पके हुए आम का सीज़न चल रहा है तो mangocake बनाना तो बनता ही है। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कितना टेम्पटिंग और कितना सुंदर से ये केक बनके तैयार हुआ है। और सबसे बड़ी बात, इसे बनाने में एकदम भी टाइम नहीं लगता है। और मैंने इसमें ना ही मैदा डाला है और ना ही बेकिंग सोडा और ना ही बेकिंग पाउडर। और इसे बनाने के लिए हमें माइक्रोवेव ओवन की ज़रूरत नहीं पड़ती है, इसे हमने कढ़ाई में बनाया है। तो जिनके पास माइक्रोवेव नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, इसे आप कढ़ाई में बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इस रेसिपी कैसे बनाते हैं।
तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें और लाइक करें।
mangocake बनाने के लिए सबसे पहले हम मीठे वाले आम लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो आम ली हुई है, ये मीठे आम हैं तो आप मीठे आम ही लें। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, इसके छिलके हम उतार लेंगे। तो छिलकों को हमें निकाल लेना है, या तो आप चाकू की मदद से इसे निकालें या पीलर से निकालें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चाकू से भी ये निकल जाती है छिलके, लेकिन आप इसे इस तरह से भी निकाल सकते हैं, जैसे कि आप मैं आपको दिखा रही हूँ। इस तरह से छिलकों को पकड़ के आप इस तरह से निकालें तो आराम से छिलके जो है ना निकल जाते हैं। तो इस तरह से भी आप छिलके निकाल सकते हैं। चाकू से निकालने में इसे बहुत टाइम लगता है, तो आप जब भी पके हुए आम के छिलके उतारे इस तरह से इस ट्रिक्स को अपनाएँ और इस तरह से आप फटाफट से आम के छिलके उतार सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने छिलकों को निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, मैंगो को काटेंगे। तो यहाँ पे इसे हम छोटे-छोटे पीसेज में या बड़े चंक्स में भी आप इसे काट सकते हैं, क्योंकि इसे हमें पीसना ही है। तो रफली इसे आप चॉप कर ले और चॉप करने के बाद जो है ना इसे हम पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे मैंगोज़ को काट लिया है, यहाँ पे देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और इसे हम पीसेंगे। तो इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, ग्राइंडिंग जार में सारे मैंगो के पीसेस हम डाल देंगे। और इस केक को बनाने में एकदम भी टाइम नहीं लगता है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से एक बार ट्राई करें। जब भी आपके घर में केक की ज़रूरत होए, आप इस रेसिपी को मैंगो के सीज़न में ज़रूर से बना के देखें। तो यहाँ पे सारे पीसेस को आप मिक्सिंग जार में डाल दें। डालने के बाद जो है ना यहीं पे हम चीनी डाल देंगे, क्योंकि चीनी को हम अलग से नहीं पीसेंगे तो हमारा काम बहुत ही आसान हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने चीनी डाला है चार चम्मच के आसपास। आप चाहें तो ज़्यादा चीनी भी डाल सकते हैं, अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा चीनी डाल सकते हैं। अब इसमें हम पानी वगैरह कुछ नहीं डालेंगे, इसे हम बहुत ही अच्छी तरह से पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे पीस लिया है, यहाँ पे देख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से मैंने इसे पीसा है। अब क्या करेंगे, इसे हम पकाएँगे। तो यहाँ पे मैंने एक पैन को गर्म होने के रख दिया है और गर्म होने के साथ ही इसमें हम डाल देंगे ये पल्प। इसे हम मीडियम टू लो फ्लेम पे जब तक कि पैन छोड़ न दे तब तक इसे हम पकाएँगे। तो दो से चार मिनट लग सकते हैं आपको। यहाँ पे इसे चलाते हुए अच्छी तरह से इसे पका लें। तो इसे आप लगातार चलाते रहें ताकि ये चिपके नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ी देर के बाद जो है ना ये इस तरह से बन जाएँगे और नीचे से ये पैन छोड़ने लगेंगे। थोड़ी देर और इसे हम पकाएँगे, उसके बाद जो है ना हम गैस को बंद कर देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये पैन छोड़ने लगी है, आप देख सकते हैं इस तरह से। तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम गैस को बंद कर देंगे और इसे हम साइड में रख देंगे। तो यहाँ पे अब हम लेंगे बिस्किट। तो यहाँ पे मैंने मैरीगोल्ड बिस्किट लिया है, इसमें कोई फ्लेवर नहीं होता है, तो आप कोशिश करें इसी बिस्किट को लेने का। आप कोई भी बिस्किट ले सकते हैं जिसमें फ्लेवर ना हो, और मीठी वाली बिस्किट ले आप।
तो यहाँ पे ये देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे करीब करीब पचास से साठ बिस्किट ली हुई है और इसे हम तोड़ लेंगे। तोड़ने के बाद जो है ना इसमें हम जार में डाल देंगे और जार में ही मैं इसे तोड़ रही हूँ ताकि एक बार में ही काम हो जाए। तो यहाँ पे मैं इसे तोड़ के इसे हम पीसेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगी, यहीं पे मैं चीनी डाल दूँगी क्योंकि चीनी को हम अलग से नहीं पीस रहे हैं। तो चार चम्मच के आसपास मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ क्योंकि हमारी गोल्ड बिस्किट में चीनी की मात्रा कम होती है। तो आप इसमें थोड़ा सा चीनी मिला सकते हैं। आप अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो ज़्यादा चीनी मिलाएँ। इसे हम पीस लेंगे। पीसने के बाद जो है ना ये पाउडर की तरफ बन जाएगी। उसके बाद क्या करेंगे, इसे हम छानेंगे। तो इस प्रोसेस को आप ज़रूर से फॉलो करें। छानने वाला जो प्रोसेस है इसे आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो इस तरह से इसे छान लें। छानने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं बिस्किट के मोटे वाले जो टुकड़े होते हैं ना, कभी-कभी नहीं पीस पाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये मोटे-मोटे टुकड़े को जो है ना हम डिस्कार्ड करेंगे क्योंकि इसे अगर हम इसी तरह घोल देते तो ये इसमें जो है ना लम्स बनने का डर होता है। तो इस प्रोसेस को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही फाइन पाउडर हमारा बनके तैयार हो चुका है। इसे हम मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद जो है ना इसमें हम दूध डालेंगे। तो यहाँ पे मैं डेढ़ गिलास के आसपास इसमें दूध डालूंगी। तो दूध की क्वांटिटी जो है ना ग्लास के ऊपर डिपेंड करती है, कभी ग्लास बड़ी होती है, कोई ग्लास छोटी होती है। तो आप क्या करें, जितनी दूध चाहिए उतना थोड़ा-थोड़ा डाल के इसे मिक्स करें। तो यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के इसे मिक्स करते जाएँ ताकि लम्स भी ना बने और ये गीला भी ना हो। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी-थोड़ी दूध डाल के इसे मिक्स किया है। मेरे ग्लास से ये डेढ़ ग्लास मैंने यहाँ पे दूध डाला है और डेढ़ ग्लास दूध में जो है ना ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी थी। तो आपके ग्लास के ऊपर डिपेंड करती है आपका ग्लास बड़ा है या छोटा है। तो यहाँ पे मैंने इसे मिक्स कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो इसी तरह का कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। ऐसे हम गिराए तो ये गिर जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं। अब क्या करेंगे हम, इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा टूटी फ्रूटी। तो मेरे पास ये पड़ी हुई थी इसीलिए मैं डाल रही हूँ। अगर आपके पास ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, या तो इसमें आप ड्राई फ्रूट्स वगैरह कट करके डाल सकते हैं, या तो कोई फ्रेश फ्रूट है उसे भी आप इसमें कट करके डाल सकते हैं। मैंगो छोटे-छोटे काट के आप इसमें डाल सकते हैं, उसका भी फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो इसे अब हम मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद जो है ना इसे हम बहुत हल्के हाथों से मिक्स करेंगे, इसे हम बिल्कुल भी ओवर मिक्स नहीं करेंगे। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। अब जो है ना इसमें हम डालेंगे ये जो हमने आम के पल्प पका के रखे हुए थे, इसे अब हम इसमें डालेंगे ताकि आम का फ्लेवर बहुत अच्छी तरह से केक में आ जाए। तो यहाँ पे मैं चार चम्मच के आसपास आम के पल्प डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसमें दो तीन चम्मच और ज़्यादा आम के पल्प डाल सकते हैं, अगर आम का आम का फ्लेवर आपको बहुत ज़्यादा पसंद हो तो। तो यहाँ पे आप दो तीन चम्मच ज़्यादा भी डाल सकते हैं। इसे अब हम हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे एक से दो बार इसे आप मिक्स करें और मिक्स करने के बाद जो है ना थोड़ा सा कलर भी अच्छा आ चुका है, आप देख सकते हैं। अब इस केक को फुलाने के लिए हम इसमें डालेंगे इनो के पैकेट। तो मैं यहाँ पे एक इनो का पैकेट डाल रही हूँ और ये डालने के बाद जो है ना इसके ऊपर हम थोड़ा सा दूध डाल देंगे ताकि ये एक्टिवेट हो जाए। तो इसके ऊपर आप दूध डाल दें थोड़ा सा, दो चार बूंद के आसपास। तो यहाँ पे मैंने दूध डाल दिया। अब इसके, अब इसे हम हल्के हाथों से एक बार बस इसे मिला लेंगे, ज़्यादा इसे हम नहीं मिलाएंगे क्योंकि इनो डालने के बाद जो है ना इसे ज़्यादा मिक्स नहीं करना होता है। और यहाँ पे एक से दो बार इसे मिक्स करने के बाद जो है ना इसे हम तुरंत ही केक टिन में डाल देंगे। पहले से ही मैंने केक टिन को रेडी करके रखा हुआ है। केक टिन के अंदर मैंने थोड़ा सा तेल लगा दिया था और इसे मैंने अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया था। किनारों को भी अच्छी तरह से आप ग्रीस कर ले। उसके बाद नीचे में आप बटर पेपर लगा के पहले से ही केक टिन को रेडी करके रखें, क्योंकि इनो डालने के साथ साथ केक बैटर को जो है हमें तुरंत ही पकाना होता है, नहीं तो इनो जो है काम करना बंद कर देगी और केक जो है फूलेगी नहीं। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें, इनो डालने के साथ साथ बैटर को हम तुरंत ही केक टिन में डाल देंगे और इसे हम पकने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे दो से तीन बार आप इसे टैप कर दें ताकि अगर इसमें एयर बबल्स हो तो निकल जाए और एक चम्मच से इस तरह से लेवल कर दें। मैंने 10 मिनट पहले ही एक पतीले को गैस पे गर्म होने के लिए रख दिया था। आप चाहें तो इस केक को किसी कढ़ाई में, कुकर में या पतीले में बेक कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे पतीला लिया है और पतीले के नीचे में मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया था और उसके नीचे मैंने एक स्टैंड रखा हुआ है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देख सकते हैं। तो पहले से ही आप 10 मिनट पहले इसे आप गर्म होने के लिए रख दें। जब आप बैटर को रेडी करें तभी आप इसको गर्म होने के लिए गैस पे रख दें। अब इसमें हम तुरंत ही बैटर को जो है ना प्लेस कर देंगे और इस तरह से प्लेस करने के बाद ढक्कन लगा देंगे। और ध्यान रहे ढक्कन जो है ना अच्छी तरह से यहाँ पे फिट होनी चाहिए, बिल्कुल भी अंदर की स्टीम बाहर नहीं आनी चाहिए। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। और इसे हम कम से कम 45 से 50 मिनट तक इसे लो फ्लेम पे हम इसे बेक करेंगे। तो कभी-कभी क्या होता है, केक जो है ना बड़ा होने की वजह से या कढ़ाई बड़ी होने की वजह से टाइम थोड़ा ज़्यादा लेता है, तो आप इसे चेक कर ले। अगर नहीं पकी हो केक तो 10 मिनट और ज़्यादा बेक कर ले। तो यहाँ पर मैंने करीब करीब इसे 50 मिनट के आसपास पका लिया है। तो इसे अब हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक टूथपिक ले लिया है, इसे आप इस तरह से अंदर घुसाएं। ये देख सकते हैं बहुत ही क्लीन निकली हुई है और उस साइड में जो है ना थोड़ी सी गीली है। तो क्या करूँगी मैं, पाँच मिनट और इसे बेक कर लूँगी, उसके बाद जो है ना गैस को मैं बंद कर दूँगी। तो मैंने करीब करीब इसे पचपन मिनट के आसपास पकाया हुआ था। तो यहाँ पे देख सकते हैं पचपन मिनट के बाद मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब केक को हम पूरी तरह से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे क्या करें, गैस के ऊपर से केक को नीचे कर ले, उसके बाद एक किचन टॉवल से इसे अच्छी तरह से ढक दें। ढकने के बाद जो है ना ये ऊपर से ड्राई नहीं होएगी, तो इसे आप पूरी तरह से ठंडा होने के बाद ही डिमोल्ड करें। तो यहाँ पे मैंने केक को बहुत अच्छी तरह से ठंडा कर लिया है। अब केक को हम डिमोल्ड कर लेते हैं। तो एक चाकू ले ले, चाकू से जो है ना साइड्स को आप स्क्रैच कर दें। ऐसे ठंडा होने के बाद केक अपने आप साइड्स को छोड़ देती है। तो यहाँ पे अब एक प्लेट ले ले, प्लेट के ऊपर इस केक को डालें और इसे आप डिमोल्ड कर ले। डिमोल्ड करने के बाद इसे हम इसके नीचे वाले बटर पेपर को हम निकाल देंगे और निकालने के बाद आप देख सकते हैं कलर कितना सुंदर आया है नीचे की तरफ से और केक बहुत अच्छी तरह से बेक हुई है। और अगर आप इस केक को माइक्रोवेव या ओवन में बेक करना चाहते हैं तो आप इसे 180 डिग्री सेल्सियस में प्रीहीटेड ओवन या माइक्रोवेव में 20 से 25 मिनट के लिए बेक करें। तो यहाँ पे देख सकते हैं केक जो है ना बहुत अच्छी तरह से बेक हुई है। इसे हम सीधा कर लेंगे और सीधा करने के बाद आप देख पा रहे होंगे बहुत ही स्पंजी बन के रेडी हुई है। मैं आपको नीचे से भी दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं नीचे में भी बहुत ही अच्छे कलर आई हुई है। अब टाइम है केक को डेकोरेट करने की। तो मैं यहाँ पे जो मैंगो पल्प हमने पकाया हुआ था उससे ही इसे डेकोरेट कर रही हूँ। केक के ऊपर जो है ना मैं इसका एक लेयर लगा दूँगी। आप चाहें तो क्रीम को बीट करके उससे भी इसे सजा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ये मैंगो पल्प से ही इसे सजा रही हूँ, क्योंकि मैंगो केक है तो मैंगो का पल्प तो लगाना बनता ही है। इसे आप अच्छी तरह से लगा लें चाकू की सहायता से। इस तरह से आप इसे स्प्रेड कर दें और स्प्रेड करने के बाद जो है ना केक आप देख सकते हैं कितना टेम्पटिंग दिख रहा है। यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से स्प्रेड कर लिया है पल्प को। अब इसके ऊपर मैं थोड़ा सा चॉकलेट सिरप से इसे लाइन कर दूँगी। आज इस केक को हम बहुत ही सिंपल तरीके से बना रहे हैं ताकि हर कोई इसे बना सके। तो यहाँ पे मैं चॉकलेट सिरप से इस तरह से लाइन बना दे रही हूँ। तो इस तरह से आप इसमें लाइन बना दें। लाइन बनाने के बाद जो है ना इसमें हम थोड़े से मैंगोज़ वगैरह डाल के इसे डेकोरेट कर लेंगे। आप इस केक को अपने तरीके से, अपनी मर्ज़ी से, जिस तरह से आप चाहें इसे आप डेकोरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये लाइन बनाने के बाद इसका कलर और भी सुंदर आ रखा है। तो इस तरह से आप इसे डेकोरेट कर लें और डेकोरेट करने के बाद जो है ना इसमें हम मैंगोज़ के पीसेस लगाएंगे। आपके घर में जो भी फ्रूट्स हो, मैंगो ही नहीं, आपके पास अगर कलरफुल फ्रूट जो भी हो उसे आप इसमें लगा सकते हैं। तो इस तरह से आप इसे लाइन कर दें। लाइन करने के बाद जो है चॉकलेट सिरप हर किसी के घर में पाई जाती है। ये दस रुपये के पाउच में मिलती है, तो आप इससे डेकोरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास थोड़ी सी चेरी बची हुई थी तो मैं चेरी इसमें लगा दे रही हूँ। अगर आपके पास चेरी ना हो तो आप एप्पल के पीसेज या ग्रीन वाले जो ग्रेप्स आते हैं उसे भी आप इसमें लगा सकते हैं। तो आप किसी भी तरह इसे डेकोरेट कर लें। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मैंगो के पीसेज और चेरी के पीसेज लगा दिए हैं। आज इस केक में हमने ना ही कोई क्रीम लगाया है और ना ही हम इसमें चॉकलेट गनाश का इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि हर कोई इसे आसानी से घर में बना सकते। आप इस रेसिपी को ज़रूर से एक बार ट्राई करें। यहाँ पे मैं थोड़े से सिल्वर बॉल्स लगा रही हूँ क्योंकि मेरे पास ये सिल्वर बॉल्स पड़े हुए थे। अगर आपके पास ना हो तो आप इसमें चोको चिप्स या चॉकलेट को ग्रेट करके इसमें लगा सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये दिखने में और भी सुंदर दिखने लगी है। तो इस तरह से आप इसे डेकोरेट कर ले। आपके घर में जो भी डेकोरेटिव सामान हो उससे आप इसे डेकोरेट कर ले। तो यहाँ पे मैंने इसे डेकोरेट कर लिया है। तो ये लीजिए बन के तैयार है हमारा मैंगो केक। तो है ना बहुत ही आसान सी रेसिपी, कोई भी इसे बना सकता है। अगर आपके पास केक टिन ना हो तो आप इसे किसी भी कटोरी में इसे बेक कर सकते हैं। तो बन के तैयार है हमारा मैंगो केक, कट के लिए रेडी है। तो आप देख पा रहे होंगे कितना टेम्पटिंग और कितना सुंदर सा केक ये बन के तैयार हुआ है, एकदम मार्केट जैसा। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से एक बार ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से लिख के बताएं आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। और रेसिपी पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ वीडियो को शेयर करें और लाइक करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे कितनी आसानी से ये कट रही है, इसका मतलब है केक जो है ना बहुत ही सॉफ्ट बनी हुई है। तो मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।